अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम टॉपिक कवर करने वाले हैं relationships, one to one relationship, one to many relationship and many to many relationship. तो उस सिलसिले में मैंने टेबल्स पहले ही कुछ बनाए हुए हैं। अगर आपको टेबल्स नहीं बनाने आते हैं तो आप पिछली वीडियोस में देख लें, वहाँ पे मैंने कवर करवाया हुआ है टॉपिक कि टेबल डिज़ाइन व्यू में कैसे क्रिएट करते हैं और डाटा शीट व्यू में कैसे क्रिएट करते हैं। तो मैं इस वीडियो को सपोज कर रहा हूँ कि आपको टेबल्स डिज़ाइन करना आते हैं, तो मैंने ऑलरेडी टेबल्स बनाए हुए हैं। तो पहले देखते हैं वन टू वन रिलेशनशिप। तो वन टू वन रिलेशनशिप के लिए मैं दो टेबल ओपन कर लेता हूँ। एक स्टूडेंट्स का टेबल बनाया हुआ है और एक स्टूडेंट कॉन्टैक्ट इन्फो के नाम से एक टेबल बनाया हुआ है। तो स्टूडेंट्स के टेबल की जो फील्ड्स हैं वो क्या है, स्टूडेंट आईडी और स्टूडेंट नेम। अगर आपने इसका व्यू चेंज करना है तो इस होम के टैब में जाके आप व्यू के ऊपर क्लिक करें तो ये देखें यहाँ पे आपको शो हो जाएंगी कि ये स्टूडेंट्स के टेबल की एक फील्ड स्टूडेंट आईडी है और एक स्टूडेंट नेम है। इस तरह जो दूसरा टेबल है स्टूडेंट कॉन्टैक्ट इन्फो, इसकी जो दो फील्ड्स हैं वो ये हैं स्टूडेंट आईडी और स्टूडेंट सिटी। तो ये फील्ड्स हैं। अब इन दोनों टेबल्स का आपस में रिलेशनशिप बनाना है, one to one relationship. One to one relationship क्या होता है? When a single row in one table is associated with only one row in the second table। मतलब क्या हुआ कि जब दो टेबल्स हैं उनका आपस में हर एक रो का दूसरी टेबल के हर एक रो के साथ सेपरेट रिलेशन है, तो ऐसे रिलेशनशिप को बोलते हैं वन टू वन रिलेशनशिप। तो ये दो टेबल हैं, एक स्टूडेंट है उसमें जो दो फील्ड रखी हैं स्टूडेंट आईडी और स्टूडेंट नेम, और भी फील्ड हो सकती हैं मगर मैंने जस्ट आइडिया आपको देना है तो आप जरूरत के मुताबिक और भी फील्ड इसमें ऐड हो सकती हैं। दूसरा टेबल है उसमें भी दो फील्ड रखी हुई हैं, स्टूडेंट आईडी और स्टूडेंट सिटी। इसी तरह ज़रूरत के लिहाज से आप यहाँ पे और भी फील्ड्स ऐड कर सकते हैं। तो खैर आप यहाँ पे आइडिया लें। तो वन टू वन रिलेशनशिप के लिए दो चीज़ों का आपने जहन में रखना है। एक तो ये है कि पेरेंट टेबल की जो प्राइमरी की है उसकी जो इंडेक्स प्रॉपर्टी है ये यहाँ पे क्या होनी चाहिए, यस नो डुप्लीकेट सेलेक्ट हुआ होना चाहिए। इसी तरह स्टूडेंट जो दूसरा टेबल है चाइल्ड टेबल, उसमें जो इसके प्राइमरी की है या जिसके साथ आपने इसका रिलेशनशिप बनाना है उस की का जो इंडेक्स है वो यस नो डुप्लीकेट होना चाहिए। तो देखें अब ये जो है सेकंड टेबल है मेरे पास, यानी child table student contact info, और ये जो है ये पेरेंट टेबल है स्टूडेंट्स। तो ये इसकी प्राइमरी की है और यहाँ पे स्टूडेंट आईडी इस टेबल की प्राइमरी की है। मगर जब रिलेशनशिप बनेगा तो ये चाइल्ड टेबल की प्राइमरी की पेरेंट टेबल के लिहाज से क्या बन जाएगा, वो बन जाएगी फॉरेन की।
ठीक है, तो हम रिलेशनशिप बनाने के लिए मैं पहले इन टेबल को क्लोज करना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत करना प्रॉब्लम कर देता है। इसको मैं सेव रखता हूँ और इसको भी क्लोज कर दिया। अब क्या करेंगे, आप डेटाबेस टूल्स में जाएंगे, यहाँ से आपको ये रिलेशनशिप का जो मेन्यू नज़र आ रहा है इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे। रिलेशनशिप, यहाँ पे आपको आपके डेटाबेस के अंदर जितने भी टेबल्स बने होंगे वो सारे यहाँ पे शो हो रहे होंगे। आपने जिन टेबल को आपस में रिलेशनशिप बनाना है उन दो टेबल्स को आप सिलेक्ट कर लेंगे। मैं कौन से दो टेबल को सिलेक्ट करने लगा हूँ, स्टूडेंट्स को और कॉन्टैक्ट इन्फो को। ये दो टेबल सिलेक्ट कर लिए, ऐड के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ तो ये देखिए दोनों टेबल यहाँ पे आ गए। अब क्या है, student parent table, student contact info, ये चाइल्ड टेबल। तो आपने करना क्या है कि ये पेरेंट टेबल है उसकी प्राइमरी की के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे प्रेस करके रखना है माउस का लेफ्ट बटन और ये ड्रैग कर देना है आपने चाइल्ड टेबल की प्राइमरी की के ऊपर, या कोई और भी फील्ड हो सकती है जिसको आपने फॉरेन की के तौर पर यूज करना है, तो आपने उसके ऊपर ये ड्रैग कर देना है। ड्रैग कर देंगे तो आपके पास ये देखें रिलेशनशिप टाइप आ गई, कौन सी, 1 to 1 relationship. तो यहाँ पे एनफोर्स रेफरेंशियल इंटेग्रिटी, इसको आप चेक कर दें, रेफरेंशियल इंटेग्रिटी आपको पता है, और इसको भी चेक कर दें, इसको भी चेक कर दें। इनका मतलब क्या है कि अगर पेरेंट टेबल में मैंने कोई फील्ड को अपडेट किया है तो चाइल्ड टेबल में भी अपडेट हो जाए। इस तरह अगर पेरेंट टेबल में मैंने कोई डिलीट किया है तो वो चाइल्ड टेबल में से भी डिलीट हो जाए। तो क्रिएट के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये देखें 1 to 1 relationship, इसको सेव कर देता हूँ। ठीक है, अब जाते हैं अपने टेबल में, जो टेबल बनाए थे, ये स्टूडेंट्स का टेबल और ये स्टूडेंट कॉन्टैक्ट इन्फो का टेबल। तो मैं इसका व्यू चेंज कर लेता हूँ, ये व्यू चेंज कर लिया, नहीं सॉरी वही व्यू रहने देता हूँ। तो ये देखें दो एंट्रीज की हुई हैं, ये भी देखें। अब क्या है कि इनका आपस में रिलेशनशिप हो गया, कौन सा, 1 to 1। अब गौर कीजिएगा, यहाँ पे student ID 1, student ID 2, student ID 3 parent table में और चाइल्ड टेबल में भी S1, S2, S3। ठीक है, अब देखिएगा मैं यहाँ पे पेरेंट टेबल में S3 को सपोज करें, मैं यहाँ पे S3 को मैं S4 कर देता हूँ, सेव करता हूँ। ठीक है, स्टूडेंट कॉन्टैक्ट इन्फो में भी देखिएगा, वो देखें ऑटोमेटिकली वहां पे चेंजिंग हो चुकी है। इस तरह मैं यहाँ पे सारी में चेंजिंग करता हूँ, S1 को मैं कर देता हूँ S10, S2 को S11, इस तरह ये S12, save करता हूँ। अब इस टेबल के ऊपर जाएं कॉन्टैक्ट इन्फो में, तो ये देखिए मैंने यहाँ पे चेंजिंग नहीं की थी, मगर चूंकि पेरेंट टेबल में चेंजिंग की थी और पेरेंट टेबल लिंक हुआ पड़ा है, एसोसिएट हुआ पड़ा है चाइल्ड टेबल के साथ, तो जो चेंजेस वहां पे मैंने की है तो यहाँ पे भी चेंजिंग वो हो गई है। तो यही होता है 1 to 1 relationship.
मैं दोबारा आपको बता दूं, एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब भी आपने 1 to 1 relationship बनाना है तो आपके टेबल की जो प्राइमरी कीज हैं उनका जो इंडेक्स प्रॉपर्टी है वो नो डुप्लीकेट होना चाहिए। यहाँ पे देखें, यस नो डुप्लीकेट, ये चाइल्ड टेबल का भी और ये स्टूडेंट पेरेंट टेबल है, यहाँ पे भी ये नो डुप्लीकेट है। ओके, तो ये तो हो गया 1 to 1 relationship. अब नेक्स्ट बात करते हैं 1 to many relationship. What is 1 to many relationship? A one to many relationship is a type of relationship when a single row in a parent table is associated with multiple rows in the child table. तो ऐसे relationship को क्या बोलते हैं? One to many relationship. तो उसकी example देख लें आप जरा, टेबल मैंने ऑलरेडी बनाए हुए हैं। जैसे देखें टीचर्स और इसको मैं ओपन करता हूँ, टीचर का टेबल है और क्लासेस का टेबल। अब एक टीचर जो है वो एक से ज़्यादा क्लासेस को पढ़ाता है, तो यहाँ पे वन टू मैनी relationship बन सकता है टीचर्स और क्लासेस के टेबल के दरमियान में। तो देखें टीचर का टेबल है, इसकी जो फील्ड है teacher ID T1, T2, T3 और टीचर नेम, और भी फील्ड उसमें आ सकती हैं, मगर मैं आपको फिर बता रहा हूँ क्योंकि मैंने आपको आइडिया देना है, तो आप जिसको जस्ट आप कॉन्सेप्ट लें, बाकी आप ज़रूरत के मुताबिक जो भी आप डेटाबेस बनाएंगे, जो भी टेबल बनाएंगे, आप फील्ड उसमें ऐड कर लेंगे। दूसरा टेबल है क्लासेस। तो क्लासेस में देखें क्लास आईडी C1, C2, C3 और क्लासेस के नेम दिए हुए क्लास 1, क्लास 2, क्लास 3, कोई भी नेम हो सकते हैं और यहाँ पे और भी फील्ड हो सकती हैं। अब टीचर और क्लासेस के दरमियान भी चूंकि एक एसोसिएशन बनानी है, तो यहाँ पे ये चूंकि टीचर को पेरेंट टेबल के तौर पर ले रहा हूँ, क्लासेस को मैं चाइल्ड टेबल के तौर पर ले रहा हूँ, तो यहाँ पे ये जो है इस टेबल की प्राइमरी की यहाँ पे मौजूद होनी चाहिए, यानी ये कह लें कि फॉरेन की यहाँ पे मौजूद होनी चाहिए। तो यहाँ पे मैं एक फील्ड और ऐड कर लेता हूँ, उसका नाम रख देते हैं टीचर आईडी। यहाँ पर इसका नाम रख दिया टीचर आईडी और उसकी डाटा टाइप टेक्स्ट रहने दें। अच्छा, एक और भी बात, जब आपने relationship बनाना है तो जिन कीज, जिन फील्ड के ऊपर आप relationship बना रहे हैं उनकी डाटा टाइप सेम होनी चाहिए। समझे बात को? देखिए अगर टीचर का जो टेबल है इसमें अगर टीचर आईडी की डाटा टाइप टेक्स्ट रखी हुई है तो यहाँ पे क्लासेस में आप जो टीचर आईडी लिख रहे हैं यहाँ पे भी इसकी टाइप टेक्स्ट होनी चाहिए। ओके, इसको सेव करता हूँ, इसमें भी मैं एंट्री कर लेता हूँ। क्या कौन सी एंट्री, ये जो यहाँ पे की गई थी T1, T2, T3, ये क्लासेस वाले टेबल में भी एंट्री कर लेता हूँ। इसमें व्यू में चेंज किया, व्यू में जाता हूँ, यहाँ पे भी टीचर आईडी T1, T2 and T3, ये एंट्री कर ली मैंने, सेव किया। अब इन टेबल्स को ना मैं क्लोज कर देता हूँ। ये बाज़ का असल में प्रॉब्लम कर देता है MS access, इसलिए इनको क्लोज कर देंगे तो फिर रिलेशनशिप जो है वो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आता, वो रिलेशनशिप जो है ना वो सही बनता है। इनको मैं क्लोज कर देता हूँ, ये भी क्लोज कर दिया, ये भी क्लोज कर दिया। ज़रूरी नहीं कि प्रॉब्लम आए, मगर बेहतर यही है कि इसको क्लोज कर दें एक दफ़ा। रिलेशनशिप के ऊपर क्लिक किया तो टेबल शो टेबल के ऊपर क्लिक करें। अब कौन से दो टेबल को ऐड करना है मैंने, टीचर्स और ये क्लासेस। कंट्रोल की की मैंने प्रेस रखी हुई है, जो जो टेबल चाहिए मुझे उन टेबल के ऊपर क्लिक कर रहा हूं मैं। ऐड के ऊपर क्लिक किया तो ये देखिए दोनों टेबल जो है यहाँ पे शो हो गए। ठीक है, इनको आप ड्रैग कर सकते हैं अगर आपने सेटिंग करनी हो। तो मैं टीचर का टेबल यहाँ पर ले आता हूँ, उस क्लासेस का टेबल यहाँ पे ले आया। तो अब आपने क्या करना है, टीचर आईडी यहाँ पे आप क्लिक करें और ड्रैग कर दें यहाँ पे टीचर आईडी पे। तो ये देखें वन टू मैनी रिलेशनशिप यहाँ पे शो हो रहा है। तो इसको भी इन्फोर्स रिफ्रेश इंटेग्रिटी के ऊपर चेक कर दें कि अगर आपने पेरेंट टेबल में चेंजेस की है तो चाइल्ड टेबल में ऑटोमेटिक वो चेंजेस हो जाएंगी। तो क्रिएट के ऊपर क्लिक करें तो ये देखें वन टू मैनी रिलेशनशिप ये क्रिएट हो चुका है। इसको सेव कर दें आप। इसको मैं अब आप दिखाता हूँ। अब टीचर्स और क्लासेस का टेबल मैं ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे भी देखिएगा, यहाँ पे T1, T2, T3 आ रहा है चाइल्ड टेबल में। अब टीचर्स का आईडी मैं चेंज करता हूँ, T10 कर देता हूँ, यहाँ पे T11 कर देता हूँ, यहाँ पे T12 कर दिया। इसको सेव करते हैं। अब देखिएगा क्लासेस के टेबल में देखें वो ऑटोमेटिक यहाँ पे अपडेट हो चुका है। अगर मैं डिलीट करूंगा तो ये क्लासेस वाले टेबल में से भी डिलीट हो जाएगा। अगर इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल ये यहाँ से डिलीट रिकॉर्ड, ओके, तो यहाँ पे देखिए वो देखिए यहाँ से डिलीट हो गया, ये साथ में बता रहा है। ओके, तो ये हो गया वन टू मैनी रिलेशनशिप। अब देखते हैं रिलेशनशिप की तीसरी type, many to many relationship. And what is one many to many relationship? When each row, या फिर यूं कह लें कि when each record in one table is associated with each record in the second table. तो यूं कह लें when many record of the first table is associated with many record of the second table, then this type of association is called many to many relationship. तो देखें, अब देखें एक क्लास के अंदर बहुत सारे स्टूडेंट्स हो सकते हैं। ओके, तो अब एक क्लास के अंदर बहुत सारे स्टूडेंट्स हो सकते हैं और एक स्टूडेंट्स जो हैं उनकी बहुत सारी क्लासेस हो सकती हैं। ओके, मैं बताता हूँ ये कैसे, किस पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ। देखिए स्टूडेंट्स जब इनरोल हुए जब एनरोल हो रहे हैं, क्लासेस उसको बाद में असाइन की जा रही होती है। ओके, तो मैं यहाँ पे एक और, जब मैनी टू मैनी रिलेशनशिप बनाना होता है तो आपकी एक और टेबल की जरूरत पड़ती है जहां पे उन दोनों टेबल्स की प्राइमरी की को हम वहां पे इकट्ठा कर देते हैं। ओके, तो यहाँ पे आप देखिएगा जरा, मैं एक काम करता हूँ, एक टेबल यहाँ पे एक और बना लेता हूँ। एक टेबल रिलेशनशिप के ऊपर क्लिक किया, सॉरी रिलेशनशिप नहीं, क्रिएट के ऊपर जाएं और यहाँ पे टेबल डिजाइन व्यू, यहाँ पे आप इसका मैं सेव करता हूँ, एनरोलमेंट्स के नाम से एक टेबल बना लेते हैं, एनरोलमेंट्स। ओके, ओके के ऊपर क्लिक किया, ओहो इसमें फील्ड नहीं है, इसमें लिखे ना, यहाँ पे लिख दूंगा मैं एनरोल आईडी, ठीक है, और यहाँ पे लिखता हूँ एनरोलमेंट डेट, किस डेट को स्टूडेंट जो है एनरोल हुआ है। अब उन दोनों टेबल की प्राइमरी कीज यहाँ पे लिखनी है यहाँ पे, तो यहाँ पे लिखेंगे STD ID, student ID, उस टेबल की प्राइमरी की स्टूडेंट्स के, और यहाँ पे क्लास आईडी, जो क्लास वाला टेबल है उसके प्राइमरी की। तो आगे एनरोलमेंट आईडी को यहाँ पे आप प्राइमरी की बना दें। अब इसको सेव करें, उसका नाम रख दें आप एनरोलमेंट्स, ये टेबल का नाम रख दिया, ओके के ऊपर क्लिक कर दिया, ठीक है। तो अब हम बना सकते हैं क्लासेस और स्टूडेंट्स के दरमियान जो है वो रिलेशनशिप बना सकते हैं, मैनी टू मैनी रिलेशनशिप, ठीक है। तो बीच में हम रखेंगे एनरोलमेंट वाले के टेबल को। ये मैनी टू मैनी रिलेशनशिप बनाने के लिए आपको एक थर्ड टेबल का सहारा लेना पड़ता है, जिसमें क्या होगा, उन दोनों टेबल्स की प्राइमरी की जो यहाँ पे मौजूद होंगी। तो यहाँ पे डेटाबेस के टूल पे जाएंगे, रिलेशनशिप। अब मुझे कौन सा टेबल चाहिए, रिलेशनशिप के ऊपर एक सेकंड में फिर वही इनको क्लोज कर दूं, पहले जो भी मैंने आपको बताया था इनको क्लोज कर दिया, इस टेबल को भी क्लोज कर दिया, इस टेबल को भी क्लोज कर दें। आप रिलेशनशिप पर क्लिक करें, ओके। तो शो टेबल, कौन कौन से टेबल में, क्लासेस और स्टूडेंट्स। तो क्लासेस स्टूडेंट्स का टेबल मेरे पास ऑलरेडी मौजूद है यहाँ पे डायग्राम में, तो ये एनरोलमेंट्स वाला टेबल इसमें शामिल नहीं है, तो इसके ऊपर क्लिक कर दें तो ये एनरोलमेंट का टेबल भी यहाँ पे शो हो गया। अब आपने क्या करना है, इसको कहीं पे भी ड्रैग कर ले, कोई मसला नहीं है। तो यहाँ पे आप क्लास आईडी को यहाँ पे आप ड्रैग करें, किसके ऊपर लेके आएंगे, इस जगह पे, ओके। तो ये क्या बन रहा है, वन टू मैनी, यानी क्लासेस और एनरोलमेंट के दरमियान वन टू मैनी का रिलेशनशिप बन रहा है। इन्फोर्स इंटेग्रिटी के ऊपर क्लिक कर दें, यहाँ पे भी चेक कर दें, यहाँ पे भी चेक कर दें, क्रिएट, ओके। अब इस तरह स्टूडेंट के आईडी क्लिक करें यहाँ पे और इस जगह पे लाके इसको छोड़ दें स्टूडेंट आईडी। तो ये देखें ये भी क्या बन रहा है, वन टू मैनी रिलेशनशिप बन रहा है।
ओके, तो ये देखें, ये यहाँ से स्टूडेंट और एनरोलमेंट के दरमियान रिलेशनशिप क्या बन रहा है, वन टू मैनी, और क्लासेस और एनरोलमेंट के दरमियान रिलेशनशिप क्या बन रहा है, वन टू मैनी। तो इनका यहाँ से आप देखें डायरेक्टली तो क्या बन रहा है, ये मैनी टू मैनी relationship बन रहा है। ओके, तो ये तरीकाकार है MS access में टेबल्स का आपस में रिलेशनशिप कैसे क्रिएट किया जाता है। ओके, तो इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा, आप अपने हिसाब से टेबल अपने एडजस्ट डाटाबेस बनाइएगा अपनी ज़रूरत के मुताबिक, उसमें जो भी टेबल होंगे इस तरह से आप उनके रिलेशनशिप आप क्रिएट कर सकते हैं। अगर कोई क्वेश्चन हुआ तो आप कमेंट बॉक्स में आप लिखते हैं, इंशाल्लाह मैं उसका आंसर दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम क्यूरीज का टॉपिक क्लियर करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।